नमस्ते बच्चों, कक्षा पाँच विषय गणित में आज हम प्रश्नावली आठ के प्रश्न हल करेंगे। पहला प्रश्न देखिए इसका कि नीचे दिए गए पैटर्न को समझकर आगे बढ़ाओ। तो देखिए हमें बॉक्स में कुछ चित्रों में पैटर्न बना हुआ है, इसको आगे बढ़ाना है। तो पहला देखिए जैसे ये इस तरह का चित्र है और फिर सेकंड में देखिए इस तरह बना हुआ है। तो इसको घुमाया हुआ है, देखिए ये वाला हिस्सा अगर अपने घुमाएँ तो ये यहाँ आ जाएगा और ये वाला यहाँ चला जाएगा। इस तरह से यहाँ से यहाँ आ गया और ये वाला इधर आ गया। फिर वापस घुमाया तो देखिए ये यहाँ चला जाएगा इस तरह से और ये वाला हिस्सा चलकर यहाँ इधर आ जाएगा। तो अब इसको फिर से घुमाएँगे तो देखिए ये वाला यहाँ आ जाएगा और ये वाला हिस्सा यहाँ आ जाएगा, यानी वापस इस कंडीशन में आ जाएगा। तो इसको वापस इस तरह से बना देंगे, फिर घुमाएँगे इसको एक बार और तो ये वाला हिस्सा यहाँ चला जाएगा और ये वाला इधर आ जाएगा। तो देखिए ये जैसे इधर गया और ये वापस इधर आ गया इस तरह से। फिर आगे जो दूसरा है इसमें देखिए जो तीर का निशान बना हुआ है ये ऊपर की तरफ है, फिर इधर दाईं तरफ, फिर नीचे, फिर बाईं तरफ, यानी चारों ऊपर नीचे दाएँ बाएँ चारों दिशाओं में घूम रही है ये। देखिए ऊपर की तरफ, फिर इधर, फिर नीचे की तरफ, यहाँ से घूमकर इधर, फिर यहाँ से घूमकर ये वापस इस साइड आ जाएगी। तो पहले ऊपर, फिर इधर दाईं तरफ दिखा रही है, फिर नीचे, अब ये घूमकर यानी जब तीर का जो निशान है वो इस तरह से हो जाएगा इधर। तो दोनों तीर है वो इस तरह से बनाएँगे। फिर वापस एक बार और घूमेगी तो ऊपर की तरफ आ जाएगी, यानी पहले वाले स्टेज में। तो अब इसमें वापस इस तरह से हो जाएगी। फिर अगला देखिए, एक बॉक्स में चार आकृतियां हैं। देखिए ये वर्ग, ये त्रिभुज, ये वृत्त और ये आयत। अब इसमें देखिए इसकी जगह चेंज हो रही है। जैसे एक गेम होता है ना कोने रोकने वाला, कोनों में खड़े होते हैं बच्चे और एक दूसरे की, जैसे वो उसकी जगह वो उसकी जगह, इस तरह से रोकते हैं एक दूसरे की जगह। तो अब इसमें भी वही है, ये चारों आकृतियाँ हैं वो एक दूसरे की जगह बदल रही है। जैसे अभी पहले वाले बॉक्स में देखिए ये जो आयत है यहाँ पर है, फिर अब सेकंड नंबर पे देखिए ये यहाँ से यहाँ चला गया, यहाँ आ गया, तो ये वाला उससे अगली जगह चला जाएगा। फिर ये त्रिभुज उससे अगली जगह देखिए यहाँ आ गया और ये जो वृत्त है ये आयत वाली जगह चला गया। फिर यानी यहाँ से यहाँ गया इस खाने में, अब तीसरे नंबर में यहाँ से यहाँ आएगा, तो ये देखिए यहाँ चला गया, ये यहाँ गया, तो जो वर्ग है ये कहाँ आ जाएगा, इस जगह आ जाएगा, ये इसकी जगह गया। जो आयत है ये यहाँ आया तो वर्ग उससे अगले खाने में चला गया, त्रिभुज उससे अगली जगह और वृत्त है वो उससे अगली जगह। अब ये देखिए ये जो आयत है वो इस खाने में अब इस जगह से यहाँ आ जाएगा। तो यहाँ पर जब आयत आएगा तो वर्ग जो यहाँ से कहाँ चला जाएगा, इस जगह चला जाएगा। तो यहाँ पर ये वर्ग यहाँ आ गया। अब देखिए त्रिभुज यहाँ था वो उससे अगली जगह यानी यहाँ पर आ जाएगा। अब इसमें देखिए त्रिभुज के भी जैसे ये जो हिस्सा है ये वाला सिरा ये ऊपर की तरफ है, यहाँ पर आया तो फिर ये घूम गया इधर, अब नीचे हो गया, अब वापस इस तरह से हो जाएगा ये। अब त्रिभुज यहाँ से यहाँ गया तो वृत्त उससे अगली जगह पर यानी यहाँ आ जाएगा इस कोने में। अब इसी तरह से देखिए अगले खाने में जो आयत है ये यहाँ से इस कोने में आएगा, यहाँ पर बनेगा आयत, यहाँ पर आयत आ जाएगा तो वर्ग यहाँ से यहाँ यानी इस जगह चला जाएगा और त्रिभुज यहाँ से यहाँ इस जगह यानी यहाँ पर हमें इस तरह बनाना है। अब देखिए ये ये वाला सिरा इधर है, अब इसका फिर घूम जाएगा ये, तो इस तरह से आकृति बनानी है। फिर त्रिभुज यहाँ से यहाँ आ गया तो ये जो वृत्त है ये उससे अगली जगह यानी यहाँ पर चला जाएगा। तो इस तरह से यानी ये जगह चेंज हो रही है, एक की जगह चेंज करते हैं तो दूसरा उसकी जगह, फिर उसकी जगह, इस तरह से आगे से आगे ये बनाना है। आगे इसका दूसरा प्रश्न देखिए, नीचे दिए गए संख्या पैटर्न को आगे बढ़ाओ। तो पहला प्रश्न देखिए इसका सात, फिर उसके बाद में बारह, फिर सत्रह, फिर बाईस। तो ये अब पहचानिए इसके पैटर्न को, सात से बारह बना तो सात से बारह कैसे बन सकता है, जब अपने इसमें कुछ जोड़ेंगे, देखिए गुणा करने पर नहीं बन सकता, तो सात में कितने जोड़ेंगे, पाँच जोड़ने पर बारह बना, बारह में पाँच जोड़े तो सत्रह, सत्रह में पाँच जोड़े तो बाईस। यानी इस पैटर्न में अपने को कितने कितने जोड़ना है, पाँच पाँच जोड़ते जाना है। तो बाईस में पाँच जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, बाईस और पाँच सत्ताईस, सत्ताईस में पाँच और जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, बत्तीस। अब आगे जो दूसरा है, अब इसमें देखिए दस, बीस, तीस, चालीस, यानी दस दस जोड़ा हुआ है तो चालीस में दस जोड़ देंगे तो पचास, पचास में दस जोड़ देंगे साठ। तीसरा देखिए उनतीस, फिर उसके बाद में चौबीस, उन्नीस और चौदह। तो अब इसमें कितना देखिए कम हो रही है संख्याएँ, इसका मतलब कुछ घटाया हुआ है। तो उनतीस में से कितने घटाएँ कि चौबीस आता है? तो उनतीस में से पाँच घटाने पर चौबीस आया। तो इसी तरह से इसमें कौन सा पैटर्न है, यानी पाँच पाँच माइनस करते जाना है। चौबीस में से पाँच घटाए तो उन्नीस, उन्नीस में से पाँच घटाए तो चौदह, चौदह में से पाँच घटा देंगे तो कितना आ जाएगा नौ, नौ में से पाँच घटाने पर चार। आगे तीसरा प्रश्न देखिए, इसका पैटर्न पहचान कर खाली स्थान भरिए। तो अब इसमें देखिए नीचे चार बॉक्स हैं, फिर तीन, फिर दो, फिर एक। तो अब इन दोनों संख्याओं से ये बना है। तो देखिए एक और दो में अपने इन दोनों को जोड़ें, घटाएं, गुणा या भाग क्या करें कि दो ही आ जाए। देखिए एक और दो को जोड़ने पर तो नहीं आता, ना ही घटाने पर, तो दो को एक से गुणा करने पर दो आता है, दो एकम दो। यानी अब इसमें इसी तरह से देखिए तीन और चार को जोड़ने पर नहीं आता, ना ही घटाने पर, तो गुणा करने पर तीन और चार को गुणा करने पर बारह आ गया। यानी इस पैटर्न में क्या है, गुणा की प्रक्रिया है। तो देखिए दो एकम दो, अब इसी तरह से इन दोनों अंकों को गुणा कर देंगे तो दो तीन कितना हो जाएगा छः, और इन दोनों को गुणा करके यहाँ भरा हुआ ही है। अब आगे देखिए इन दोनों को गुणा करके यहाँ पर और फिर इन दोनों को गुणा करके यहाँ पर, तो दो छिक्के बारह, और इसी तरह से बारह और छः को गुणा करने पर तो बारह छिक्के बहत्तर। अब इन दोनों संख्याओं को गुणा करके इसमें भरना है, तो बारह और बहत्तर को गुणा करेंगे तो देखिए दो दूनी चार, दो साते चौदह, इकाई के अंक से गुणा हो गया तो ढाई के अंक से करेंगे तो इकाई के स्थान पर क्रॉस, फिर देखिए एक को दो से गुणा करेंगे दो, एक को सात से गुणा करेंगे सात, तो चार चार दो छः, सात और एक आठ, कितना आया आठ सौ चौंसठ। तो इस बॉक्स में आठ सौ चौंसठ लिख देंगे। आगे इसका दूसरा है देखिए, अब इसमें भी वही है, पहले चार बॉक्स, फिर तीन, फिर दो, फिर एक, यानी दो दो संख्याओं को मिलाकर एक संख्या बननी है। तो आठ और सात को से पंद्रह कैसे बन सकता है, जोड़ने पर आठ और सात को जोड़ने पर पंद्रह, इसी तरह से दस और नौ को जोड़ने पर उन्नीस। तो अपने को इन दोनों को जोड़कर यहाँ बढ़ना है, तो आठ और नौ कितने हो गए सत्रह। फिर देखिए पंद्रह और सत्रह को जोड़कर यहाँ लिखेंगे तो पंद्रह और सत्रह कितने हो जाएंगे बत्तीस, यानी सात और पाँच बारह का दो हासिल एक, एक और एक दो और एक तीन। इसी तरह से सत्रह और उन्नीस हो जाएंगे छत्तीस, यानी नौ और सात सोलह का छः हासिल एक, फिर दायिक अंक एक और एक दो और हासिल एक तीन। अब बत्तीस और छत्तीस को जोड़कर यहाँ पर आ जाएगा तो अड़सठ, यानी छः और दो आठ, तीन और तीन छः। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे और प्रश्नावली आठ के प्रश्न इन्हें हल करेंगे। धन्यवाद।